Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बृहस्पतिवार का दिन है और तारीख है 26। तो कल का ये वीडियो है और मेरी एक सब्सक्राइबर बोल रही थी कि दीदी आप डे और डेट ज़रूर बताया करो किस दिन का वीडियो है। तो कल का ही ये वीडियो है और ये सुबह के सात बजे का टाइम है। सात बजे मैंने अपने घर की साफ़ सफाई सब कुछ निपटा ली थी। आजकल मैं अंधेरा होने से मतलब उजाला होने से पहले पहले ही अपने घर की सफाई वगैरह कर लेती हूँ। सुबह आजकल मैं जल्दी उठ जाती हूँ। मैंने अपना रूटीन बना लिया है पाँच बजे उठने का। पाँच बजे उठ के मैं सबसे पहले अपना पानी पीती हूँ, एक्सरसाइज करती हूँ। उसके बाद मैं लग जाती हूँ अपनी सुबह क्लीनिंग में, घर की साफ़ सफाई में। तो घर की साफ़ सफाई सुबह सुबह कर लो ना, और जब सूर्य उगने से पहले आपके सारे काम ख़त्म हो जाते हैं तो ख़ुद को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अब बारी थी नहाने की, तो नहाने से पहले आज मैं सोची थी क्या पहनूँ क्या पहनूँ। तो मेरा एक पुराना सा कुर्ता है, ये मतलब कुर्ती है, तो ये येलो कलर की है और ये ना बहुत ज़्यादा पुरानी है और मुझे लग रहा था कि मेरे लिए आएगी या नहीं, पर मैंने एक बार प्रेस तो कर ली थी। मैंने सोचा चलिए देख लेते हैं, अगर आ गई तो ठीक है, नहीं आई तो कोई बात नहीं, क्योंकि थोड़ा सा ना ये मुझे लग रहा था टाइट ना हो जाए करके। और ये कपड़ा भी ना प्योर कॉटन है। कॉटन का कपड़ा ऐसा होता है जब आप इसको धो के संभालते हैं तो ये बिल्कुल सिकुड़ जाता है। प्रेस करके ना आपका जो भी कपड़ा होता है वो थोड़ा सा खुल जाता है, तो मैंने इसमें प्रेस कर ली थी। सात बजे का टाइम था, बच्चे मेरे अभी दोनों लेटे ही थे। कितना भी उनको उठाने की कोशिश करो नहीं उठते हैं जल्दी। दोनों बच्चों की छुट्टी थी, कल के दिन बच्चों का कोई एग्ज़ाम नहीं था, तो बच्चों की एक दिन छुट्टी एक दिन एग्ज़ाम, ऐसे ही हो रहा है आजकल। बच्चों के एग्ज़ाम चल रखे हैं ना, इसलिए। तो मैं तो उठी अपने काम पे लग गई थी। मैंने सात बजे तक अपनी दिया बाती कर ली थी। उसके बाद मैं आई हूँ किचन में। अभी मैंने खाना वगैरह नाश्ता कुछ भी नहीं बनाया था। पहले मैं साफ़ सफाई कर लेती हूँ, दिया जला लेती हूँ मंदिर में, उसके बाद ही किचन के काम शुरू होते हैं। बस मैं सुबह गर्म पानी बना के अपने लिए पीती हूँ और काम मॉर्निंग में मैं कुछ भी नहीं करती। तो मैंने दिया बाती करी और बाहर का मौसम ना बारिश हो रही थी हमारे यहाँ पे, पूरी रात भर परसों भी बारिश थी। कल सुबह जब उठी तो देखा बाहर बारिश हो रही थी और हल्की हल्की सी बारिश अभी भी लगी हुई थी। मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है। जैसे ही थोड़ा बारिश होती है ना मौसम काफ़ी अच्छा हो जाता है और फिर जैसे ही थोड़ा धूप आती है तो फिर से गर्मी होने लगती है। पर अभी तो मौसम बहुत ही ज़्यादा प्यारा हो रखा था बाहर का।
अभी मैं यहाँ पे कर रही थी लंच की तैयारी, नाश्ता भी बनाऊंगी साथ में। मैं आज मेरे को प्लान था कि मैं आज ना राजमा राइस बनाऊंगी, तो मैंने राजमा को भिगोने के लिए मैं रख दूंगी। मैंने गर्म पानी कर लिया था और यहाँ पे मैंने राजमा ली है थोड़ा सा, क्योंकि मैं और बच्चे ही हैं खाने वाले, बहुत ज़्यादा दाल में नहीं भिगाऊंगी। तो अब मैं क्या करूँगी, इस दाल में मैं पानी डाल लूँगी और इसमें मैं लगा लूँगी एक सीटी। हमेशा मैं ऐसे ही करती हूँ, एक सीटी लगा के फिर कर देंगे गैस को बंद और फिर इसको भीगने के लिए छोड़ देंगे दो तीन घंटे के लिए। जब मुझे लंच बनाना होगा तब हम इसको सीटी लगा लेंगे। अभी मैं इसको बस एक सीटी लगा के ना छोड़ दूँगी। अब कर लेते हैं नाश्ते की तैयारी। तो बच्चों ने बोल दिया था कि मम्मा बाहर बारिश हो रही है, हमारे लिए ना आप पकौड़ी बना दो। मैंने कहा चलो ठीक है, मैं तो पकौड़ी वगैरह नहीं खाऊंगी क्योंकि मुझे पकौड़ी, ब्रेड पकौड़ा इतना ऑयली सुबह सुबह खाना नहीं पसंद है और मुझे इतना ज़्यादा ये सारी चीज़ें पसंद आती भी नहीं हैं। तो मैं खाली बच्चों के लिए बना रही हूँ। मैंने यहाँ पे मेरे लिए रात की सब्ज़ी बची हुई थी और साथ में रोटी भी थी, कल रात की रोटी बची हुई थी तो मैं तो उसी को खाऊंगी, क्योंकि आपने कल का वीडियो देखा ना, मैंने कद्दू की सब्ज़ी बनाई थी और फिर हस्बैंड जी ने बाहर से भी कुछ खाना मंगा दिया था, तो वो रोटी सब्ज़ी बच गया था ऐसे ही, तो मैं कद्दू की सब्ज़ी और रोटी खाऊंगी नाश्ते में। रात की रोटी बच जाती है तो मैं खा लेती हूँ, मुझे अच्छी लगती है रात की रोटी। अभी गर्म करके खा लो ना, काफ़ी फ्रेश एकदम ताज़ी ताज़ी सी वो हो जाती है। तो मेरे लिए तो वही नाश्ता हो जाएगा। बच्चों के लिए खाली मैं यहाँ पे पकौड़ी बना रही थी और अक्रिस ने किचन में आके बोल दिया था कि मम्मा आप ना एक कढ़ाई भर के पकौड़ी बनाना, उसको पकौड़ी वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद है। तो उसको ये लगता है कि मम्मा कम बनाएंगी तो जल्दी ख़त्म हो जाएगी, उसको रहता है कि मम्मा ज़्यादा ज़्यादा बना देना तो पूरा दिन भर मैं पकौड़ी खाता रहूँ। तो मुझे बार बार बोला था मम्मा पूरी कढ़ाई भर के बनाना, कम मत बनाना। मैंने कहा ठीक है बेटा, तो इतना ही बनाऊंगी जितना वो खाएंगे, क्योंकि पकौड़ी वगैरह बहुत ज़्यादा भी सही नहीं होते ना, इतनी ऑयली चीज़ें, चाहे बच्चे हो चाहे बड़े हो। तो बस मैं यहाँ पे आलू की पकौड़ियाँ बना रही थी, क्योंकि बच्चे प्याज वगैरह की पकौड़ी इतनी खाते नहीं हैं। मैंने इसमें हरी मिर्ची वगैरह कुछ भी नहीं डाली, क्योंकि बच्चे सिंपल सी खाती हैं, उनको कोई तीखा नहीं चाहिए होता ज़्यादा। तो देखिए यहाँ पे हमारी पकौड़ी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। पकौड़ी के ऊपर मैंने डाल दिया है चाट मसाला, भर भर के चाट मसाला डालो ना तभी मेरे बच्चों को पकौड़ी खाने में अच्छी लगती हैं। और इसमें थोड़ा सा मैं सॉस भी रख दूंगी, क्योंकि अक्रिस को सॉस काफ़ी पसंद है, वो सॉस के साथ ही खाता है पकौड़ी वगैरह भी। तो यहाँ पे दोनों बच्चों के लिए ले आई हूँ पकौड़ियाँ बना के, और पकौड़ी देख के बच्चों की खुशी का ठिकाना नहीं होता। एक तो मौसम बरसात वाला है और उल्टा बच्चों की छुट्टी है, तो छुट्टी का दिन तो ऐसा होता है ना कि बच्चे अपना relax होके इंजॉय करें। बच्चे अपना नाश्ता वगैरह जब तक करेंगे उसके बाद मैं बच्चों को पढ़ने बिठाऊंगी। तब तक अभी बच्चे अपना नाश्ता कर रहे हैं ना, तब तक ये थोड़ा सा कपड़े थे। पहले तो मैं सोच रही थी कि मैं मशीन ही लगा दूं, पर क्या हुआ ना, ऐन मौके पे जैसे ही मैं मशीन लगाने जा रही थी, हमारे यहाँ पे लाइट भाग गई। और आजकल लाइट भी पता नहीं इतनी ज़्यादा चली जाती है, आती ही नहीं है आधे एक एक घंटे तक। फिर मैंने कहा इतना इंतज़ार करने का कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि मौसम भी ख़राब हो रहा है, बच्चों की यूनिफॉर्म थी, फिर वो सूखेगी भी नहीं ना, फिर टेंशन रहता है दूसरे दिन। तो ए, क्या होता है ना, नहाने के बाद कपड़े वगैरह धोना बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि फिर लगता है नहाया जैसा ही नहीं लगता।
मतलब नहाने के बाद बाथरूम का कोई भी काम करना अच्छा नहीं लगता, पर अभी मजबूरी थी तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, हाथ से ही इनको धो लेते हैं, लाइट का कोई भरोसा नहीं है, लाइट कब आए करके, तो मैं जल्दी से इनको हाथ से धो लूँगी। यहाँ पे बच्चों की शर्ट मुझे खाली धोनी थी, क्योंकि आजकल बच्चे डेढ़ दो घंटे के लिए ही स्कूल जाते हैं, उनका एग्ज़ाम चल रहा है, तो पैंट इतनी गंदी नहीं होती। शर्ट के जो स्लीव्स होते हैं ना, उनको वो बहुत ज़्यादा गंदा करके ले आते हैं, एकदम काला काले काले से हो जाते हैं बिल्कुल। जहाँ बच्चों की ये बैक साइड का होता है ना, हाथ का लिखने के लिए बेंच में हाथ रखते होंगे ना, तो पूरा इतना काला हो जाता है, पेंसिल वगैरह के पूरा ब्लैक ब्लैक करके ले आते हैं। तो खाली शर्ट मुझे उनकी धोनी थी, पैंट की ज़रूरत नहीं थी धोने की। पैंट उन्होंने एक एक दिन ही पहनी थी तो वो बिल्कुल साफ़ थी, मैंने उसको धोने के लिए नहीं रखा है। यहाँ पे बच्चों की स्कूल की यूनिफॉर्म और साथ में जो हमने नहाया था मैंने और मेरे बच्चों ने, पतिदेव ने, बस वही हमारे नहाए हुए कपड़े थे। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, इनको हम हाथ से ही धुल लेते हैं। सारे कपड़ों को धो के रख दूंगी साइड, इनको मैं अभी मत लाइट आ जाएगी ना बस मैं ड्राई करूँगी, नहीं तो ड्राई नहीं करूँगी तो ये कल तक भी नहीं सूखेंगे, क्योंकि मौसम बिल्कुल ही बारिश हो रही है ना, तो धूप होती फिर तो सूख ही जाते, बिना धूप के ये कपड़े नहीं सूखने वाले। और मेरे सारे कपड़े फिर से भीग गए हैं। और हाँ, ये सूट मैंने ट्राई करा, ये सूट मुझे आ गया था, मुझे इसको पहन के इतनी खुशी हो रही थी, क्योंकि कोई कपड़ा होता है ना जो आपका बहुत ज़्यादा पसंदीदा होता है, भले ही वो कपड़ा कितना भी पुराना हो, पर हमें उसको पहन के सुकून मिलता है। तो उन्हीं में से एक मेरा ये वाला सूट है जो मुझे पहन के बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एक तो इसका कलर है येलो, और येलो कलर मेरा सबसे ज़्यादा पसंदीदा कलर है, तो मुझे येलो कलर के कपड़े हो, बेडशीट वगैरह कुछ भी हो, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। कपड़े धोने के बाद मैंने लंच की तैयारी भी कर ली थी। दाल में मैंने तड़का लगा लिया है और एक साइड मैंने राइस भी चढ़ा दिए थे बनने के लिए। और अब मुझे करनी थी ये जो हमारे कैबिनेट है नीचे वाला, इसको क्लीन करना था। ये खाली अलमीरा सी बनी हुई है, इसमें कोई अंदर कैबिनेट वगैरह नहीं लगे हैं, बस ऐसे ही इन्होंने बना रखा है, जिसको देख के मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। अच्छे तरीके से प्रॉपर बनी होती ना तो बहुत ज़्यादा प्यारी लगती। और ये ऐसे ही है, नीचे इतना ज़्यादा सीमेंट वगैरह निकल जाता है ना, तो इसमें मुझे सामान रख के थोड़ा प्रॉब्लम हो जाती है, मतलब इसको टाइम टू टाइम मुझे क्लीन करना पड़ता है। अब नमकीन बिस्किट मेरे जो भी होते हैं वो मैं सारे नीचे ही रखती हूँ। बच्चे दिन भर में दस बार इनको खोल के कभी नमकीन खाने हैं, कभी बिस्किट खाने हैं, ये सारी चीज़ें खाते रहते हैं। तो वो ना एक चीज़ निकालेंगे, पन्नी वैसी बाहर रहेगी, वैसी ही रख के बंद बंद भी नहीं करते हैं, वैसे ही छोड़ के चले जाते हैं। तो आज मैं इसको देख रही थी, इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी, सारा सामान इधर उधर और पूरा पूरा मिट्टी मिट्टी सा हो रहा था, रेत रेत सा निकल जाता है ना नीचे से, तो वो सब हो रहा था। मैंने कहा अब मैं इसको क्लीन भी कर देती हूँ। एक साइड मेरा लंच भी बन रहा है और जब भी मैं लंच बनाती हूँ तो मुझे किचन का कोई भी काम करना होता है तो मैं कर लेती हूँ, साथ साथ में दो दो काम मेरे हो जाते हैं।
यहाँ पे मैं आटा मतलब चावल का ये कंटेनर था, इसमें मैं चावल की ये रखने वाली थी। तो इसमें ना एक छोटी सी बटरफ्लाई गई हुई थी, बिल्कुल छोटी सी। तो मैं कोशिश कर रही थी कि मैं उसको बाहर निकाल दूँ, पर वो निकल, ये देखिए निकल के ना उड़ गई है अब। तो मैं उसको निकालने की कोशिश में लगी हुई थी, तो वो छोटी सी थी एक बटरफ्लाई, उसको मैंने हटाया। चावल नीचे के जो थोड़ा सा रखे थे ना, आधे गिलास के समथिंग ही होंगे, वो अलग थे, जो ये पैकेट वाले हैं वो अलग हैं। तो मैंने पैकेट अभी ऐसे ही रख दिया है क्योंकि फिर दोनों मिक्स हो जाएंगे ना तो फिर टेस्ट में थोड़ा फ़र्क आ जाता है। तो मैंने चावल रखे और आटा वगैरह का जो कंटेनर है बाहर निकाला और देख सकते हैं आप यहाँ क्या हालत हो रही है, बिल्कुल ही ज़्यादा गंदा हो रखा है। अब इसमें मैं पेंट भी नहीं कर सकती, इसमें वैसा ही पेंट होगा ना, इसमें दरवाजे वाला पेंट नहीं होगा। तो फिर मैंने कहा छोड़ो क्या करना है, रहने दो ऐसी, मैं तब तक काम चला लूँगी। मैंने इसके नीचे एक कट्टा सा बिछा रखा है क्योंकि क्या होता है ना, अगर हम नीचे कुछ भी नहीं बिछाएंगे, नीचे पूरा सीमेंट सीमेंट सा हो रहा है, तो इसके जो हमारे कंटेनर है ना, ये आटा चावल के, ये नीचे से जो इनका तला होता है नीचे वाला, वो पूरा घिस जाता है। तो नीचे कुछ बिछाया रहता है ना तो ये इतना ज़्यादा ख़राब नहीं होगा। और यहाँ कुछ ना कुछ काम होता है, पर फिर भी यहाँ इतनी ज़्यादा मिट्टी मिट्टी इकट्ठा हो जाती है, पूरा रेत रेत सा ना निकलते जाता है नीचे का, तो बहुत ज़्यादा धूल धूल यहाँ पे हो जाती है। तो इसको मैं साफ़ कर लूँगी और वापस से पूरे कंटेनर वगैरह को मैं रख लूँगी। तो लंच बनाने के साथ साथ ना मैं कुछ ना कुछ किचन का अपना काम पकड़ के बैठ जाती हूँ। मुझे कभी कुछ साफ़ करना होता है, कभी कुछ साफ़ करना होता है, तो एक साथ दो दो हमारे काम भी हो जाते हैं। जैसे आपने लंच भी बना लिया, साथ में आपने क्लीनिंग भी कर ली, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। अभी सुबह के बारह बजे का ये टाइम था, मतलब दिन के बारह बज गए थे और आज मैंने लंच भी जल्दी बना दिया था। तो सोचा क्या करूँ, मैंने सोचा चलिए इसको क्लीन ही कर लेते हैं। दोनों बच्चों को भी पढ़ने बिठा रखा है। और सुबह अगर आप टाइम से उठ जाते हैं ना, तो टाइम से उठने के आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। भले ही एक बार आपको आलस आता है, उठने का मन नहीं करता, पर एक बार अगर आप उठ जाते हैं सुबह की, अगर आपने टाइम से सफाई कर ली, इस टाइम से आपने अगर अपना दिया बाती कर ली, अपनी मॉर्निंग की एक्सरसाइज कर ली, तो बहुत ज़्यादा ना अच्छा लगता है। पूरे दिन की अच्छी शुरुआत के लिए ना आपको मॉर्निंग की कुछ अच्छी हैबिट्स ज़रूर होनी चाहिए जो आपके पूरे दिन को सुकून भरा रखे। नहीं तो क्या होता है, लेट काम करेंगे तो पूरा दिन क्या होता है ना, बारह एक बज जाता है, हमें घर की सफाई करते करते पूरा दिन निकल जाता है। आपको खुद के लिए भी टाइम नहीं मिल पाता, ना आप अपने बच्चों को टाइम दे पाते हैं। पूरा दिन ना ऐसे ही आपका घर की सफाई में ही निकल जाता है। सुबह की बस एक अच्छी आदत अगर आपने पकड़ ली टाइम से उठने की, सुबह आपको एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए। मैं आपसे हमेशा कहती हूँ, आप चाहे दस मिनट की एक्सरसाइज करो, अगर आप सुबह एक्सरसाइज करते हैं ना, आपको पूरा दिन एक्टिव फील होगा, आपको ज़रा सा भी सुस्ती नहीं आएगी। तो ज़रा सा एक्सरसाइज करेंगे पूरा दिन भर आपको एक्टिव रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
तो मेरा तो रूटीन में हमेशा से शामिल है एक्सरसाइज, और जब मुझे एक्सरसाइज करने का टाइम नहीं मिल पाता मैं थोड़ा सा वॉक ही कर लेती हूँ, मतलब कुछ ना कुछ मैं करती हूँ अपनी बॉडी को थोड़ा सा हमें आ, मतलब मेहनत ज़रूर करानी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने लंच लगा लिया था बच्चों के लिए, और जब से बच्चों को पता चला है मम्मा ने राजमा राइस बनाया है तो दोनों बच्चे ना किचन के बाहर खड़े हो गए थे कि मम्मा बस जल्दी खाना दो, क्योंकि राजमा राइस अक्रिस को तो ख़ास करके बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने यहाँ पे राजमा राइस हम मतलब हम लोगों ने खा लिया था खाना। ये कपड़े थे, लाइट भी आ गई थी, लाइट काफ़ी देर बाद आई है, तो फिर मैंने कपड़ों को जल्दी से ड्राई कर लिया था जैसे ही लाइट आई, क्योंकि कोई भरोसा नहीं था फिर से चली जाती तो मेरे कपड़े रह जाते इनको ड्राई करना। मशीन का ना यही फ़ायदा होता है, भले ही आप धो लो हाथ से ही, पर आपको ड्राई करने में थोड़ा सा ना कपड़े सुखाने में इजी हो जाता है अगर आप कपड़ों को ड्राई कर लेते हैं तो। और ख़ास करके ना सर्दियों में मशीन की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है, इतने मोटे मोटे से कपड़े होते हैं, पूरा दिन धुंध में निकल जाती है, धूप भी नहीं आती, और ऐसे में कपड़ों को सुखाना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो अगर ऐसे में आपके पास मशीन होती है ना तो थोड़ा सा सहारा मिल जाता है कपड़ों को ड्राई करने का। कपड़े अगर आपके ड्राई हो गए तो आधे तो वो वैसे ही सूख जाते हैं। अभी बस कपड़ों को सूखने के लिए डाल देंगे और इसी के साथ ही अपनी आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूँगी। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, bye bye and take care.